आज जो आपके पास राजभर चौहान धुसिया धैकार केवट बिंद बला धनकर बिया धनकुटी पासी बनवासी कटिक नाऊ धोबी लोध खंगार भुजवारा अर्कवंशी शेख सैयद पठान, आप सारी जाति के लोग आज सीधे सीधे चिल्ला रहे हैं इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन। एकदम टोटल निहुरा गर्दनवा पकड़ के निहुरा दिए ब्रजेश पाठक जी की। निहुरा सर दे नहीं तो अभी तुम्हारा टिकट कट जाएगा।
ब्रजेश पाठक निहुरा दिए,
एकदम निहुरा दिए, ठेहुना बराबर निहुरा दिए इनको की। हाँ, मऊ जिला में गिनवा लीजिए, इनके पांच कार्यकर्ता नहीं चल रहे हैं। पांच कार्यकर्ता कहीं बस्ती से आए हैं, देवरिया से आए हैं, गोरखपुर से आए हैं, बस्ती से आए हैं। जैसे बस्ती में तीन चार लोग कार्यकर्ता उनके लोग हैं, और वहाँ से आए थे, हमसे बराबर मिलते हैं। इनके पचासों कार्यकर्ता हमसे मुलाकात करते हैं रोज। अध्यक्ष जी देखिएगा भाई,
आप आप बगावत भी कर लें, उनके कार्यकर्ता आपसे मिल भी रहे हैं,
मिलते हैं, वो लोग बधाई देते हैं हमको कि अध्यक्ष जी आप चुनाव जीत गए, कि आजीवन चुनाव नहीं लड़ूंगा, न हमारे कोई परिवार में लड़ेगा, मैं महाराजा सुहेलदेव जी का कसम खाता हूँ। तो उनके लिए कसम खाना आम बात है, वो किसी का कसम खा लेंगे, उसमें कोई गुरेज नहीं है।
दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की बात, मैं हूं आपके साथ रमन। उत्तर प्रदेश के घोसी लोकसभा में है और घोसी लोकसभा एक चर्चित लोकसभा, फिर से विधानसभा का चुनाव जो हुआ था उसमें भी घोसी एक ऐसी विधानसभा बन गई थी जिसका कोई जोड़ नहीं था। इस वक्त भी लोकसभा घोसी एक ऐसी लोकसभा सीट है जहां लगातार पॉलिटिकल पार्टियों के चर्चाएं और प्रचार तेजी से देखे जा रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के जिलाध्यक्ष रामजीत राजभर हैं और रामजीत राजभर अपने बयानों को लेकर लगातार सुर्खियों में बने रहते हैं। हम आज इनसे मुलाकात कर रहे हैं मऊ शहर में। बहुत स्वागत है आपसे बातचीत करने के लिए राजभर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपके और आपके दर्शकों को।
क्या लग रहा है इस बार Rajiv Rai पर Samajwadi party अपना भरोसा जनाया है और सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी का समझौता भी देखा जा रहा है?
देखिए, अगर माननीय Akhilesh Yadav जी Rajiv Rai पर भरोसा जताए हैं तो सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी, Samajwadi party और इंडिया गठबंधन के सारे कार्यकर्ता जो है आज धरातल पर ज़मीन पर उतर गए हैं और यहाँ से माननीय Akhilesh Yadav जी के खाते में सीट जीत करके जाएगी।
ओमप्रकाश राजभर जी लगातार हुंकार भर रहे हैं कि राजभर हमारे साथ हैं, सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के पास कोई ताकत नहीं है, न कोई तो नेता है। इस बात को लेकर क्या कहेंगे रामजीत जी?
देखिए, अगर उनके पास राजभर समाज अगर इकट्ठा रहता तो अभी पूर्व में आप देखे हैं कि क्या गति हुई है घोसी में। और फिर उसी घोसी का फर्क कितना था कि उपचुनाव था, ये लोकसभा का चुनाव है, इसमें भी जो नतीजा पूर्व में निकला है उससे भी बेहतर जो है यहाँ आपको मैसेज देखने को मिलेगा। चुनाव इंडिया गठबंधन बड़ी मजबूती से आज जो आपके पास राजभर चौहान धुसिया धैकार केवट बिंद बला धनकर बिया धनकुटी पासी बनवासी कटिक नाऊ धोबी लोध खंगार भुजवारा अर्कवंशी शेख सैयद पठान, आप सारी जाति के लोग आज सीधे सीधे चिल्ला रहे हैं इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन।
इंडिया गठबंधन की बात तो आप लगातार कर रहे हैं, लेकिन जो प्रत्याशी आपका भारतीय जनता पार्टी इंडी इंडिया अलायंस से है अरविंद राजभर, कोई छोटा चेहरा नहीं बता रहे हैं लोग राजभर समाज।
देखिए, अब तक तो छोटा ही चेहरा थे, मगर आज की डेट में वो बड़ा चेहरा हो गए हैं। किस नाम से बड़ा चेहरा हो गए हैं कि पूरे राजभर समाज के लोग जब से देश आज़ाद हुआ, राजतंत्र खत्म होने के बाद लोकतंत्र आया, तब से लेकर के पहली बार किसी राजभर ने किसी के सामने जो है दंडवत करने का काम किया है। ये पहली बार।
ये कौन सी ये कौन सी बड़ी बात है? अगर कोई गलती करता है तो क्षमा मांगना क्या गलत है?
नहीं नहीं, वो गलती नहीं है। किस बात की गलती है भाई? आप तो अपनी कुर्सी के लिए दंडवत कर रहे हैं, गलती किस बात का है? आपने जो है राजभर समाज का वो नाम आप बदनाम किए हैं कि राजभर समाज आज माफ करने के लिए तैयार ही नहीं है। एक तरफ आपको माफी मिल रही है तो दूसरे तरफ राजभर समाज आपसे दूर हट रहा है, तो उस दंडवत करने का क्या मतलब है?
यानी माफी मांगना गलत है उनका।
एकदम टोटल निहुरा, गर्दनवा पकड़ के निहुरा दिए ब्रजेश पाठक जी की। क्या निहुरा सर दे, नहीं तो अभी तुम्हारा टिकट कट जाएगा।
ब्रजेश पाठक निहुरा दी।
एकदम निहुरा दिए, ठेहुना बराबर निहुरा दिए इनको की।
लोग कह रहे हैं डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य भी आए थे।
वो भी आए थे। देखिए यहाँ बता दें, घोसी लोकसभा ऐसी सीट हो गई है कि भारतीय जनता पार्टी का पैर तले जमीन खिसक रहा है कि पूरे देखिएगा यहाँ Modi जी आएंगे, Yogi जी आएंगे, ब्रजेश पाठक आएंगे, अमित शाह, सारे लोग आएंगे यहाँ, फिर भी उनको जो है यहाँ से हार स्वीकार करके जाना है।
सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता आप हैं और जिला अध्यक्ष भी हैं, तो जिला अध्यक्ष लगातार क्या कर रहे हैं इस लोकसभा चुनाव में इस बार?
देखिए इस समय मैं चार विधानसभा देख रहा हूँ, मोहम्मदाबाद, घोसी, मऊ सदर और मधुबन।
जी।
खास करके मैं मधुबन में रह रहा हूँ इस समय।
कितना प्रभाव डाल पाएगा सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी अपने समाज पर इस बार?
साठ परसेंट, साठ परसेंट वोट जो है आज जो है राजभर समाज Samajwadi party को करेगा, चुनाव चिन्ह साइकिल पर साठ परसेंट।
साठ परसेंट। अरे ओम प्रकाश राजभर तो कह रहे हैं हम गेहूं काट कर पूरा वोटों ही कन्वर्ट कर दे रहे हैं।
अब ये बताइए, वो तो इनका वो जोकर का काम न है।
अच्छा,
आप मंत्री हैं, आप जो है वायु श्रेणी का स्वच्छा लिए हैं, तो तो आपकी जोकर ही है। आज जोकर ही पर कोई वोट करेगा बताइए? वो काम हम लोग नहीं करके वीडियो डाल सकते हैं, मगर वो जोकर हैं, जोकर ही करने में माहिर हैं और इसीलिए उनकी ज़मीन खिसकती जा रही है। वह तो एक उनको मौका मिला कि जब राजभर समाज देखा कि हमारा बहुत बड़ा अपमान है, तो राजभर का दिमाग जो है हटाने के लिए उस वीडियो जो लोग सोशल मीडिया से देख रहे थे कि ये माफ़ी मांग रहे हैं, इसलिए इन्होंने गो-, गेहूं की कटनी की कि अब उसको छोड़ करके लोग इसको देखना पसंद करेंगे।
तो अरविंद राजभर का प्रभाव कम रहेगा यानी?
बिल्कुल, चुनाव बहुत बुरी तरह से हारेंगे यहाँ, जान लीजिए। और रामजीत राजभर चल रहे हैं, ये जान लीजिए कि इनका पता नहीं चलेगा कि कहाँ गए।
अरे ओम प्रकाश खुद ही बहुत बड़े लीडर कह रहे हैं हम हैं यहाँ लगातार।
यहाँ मऊ जिला में गिनवा लीजिए, इनके पांच कार्यकर्ता नहीं चल रहे हैं, पांच कार्यकर्ता कहीं बस्ती से आए हैं, देवरिया से आए हैं, गोरखपुर से आए हैं, बस्ती से आए हैं। जैसे बस्ती में तीन चार लोग कार्यकर्ता उनके लोग हैं, और वहाँ से आए थे, हमसे बराबर मिलते हैं। इनके पचासों कार्यकर्ता हमसे मुलाकात करते हैं रोज। अध्यक्ष जी देखिएगा भाई,
आप आप बगावत भी कर लें, उनके कार्यकर्ता आपसे मिल भी रहे हैं,
मिलते हैं वो लोग, बधाई देते हैं हमको कि अध्यक्ष जी आप चुनाव जीत गए।
ऐसे कह रहे हैं।
एकदम आज ही हम जानते हैं कि तीन चार लोग मिले हैं, अध्यक्ष जी आपका चुनाव हो गया। हम भाई चलिए आप लोगों को बधाई हो, चुनाव जीत जाने दीजिए, उसके बाद बुला करके आप लोगों को मुँह मीठा कराएंगे।
ये बताइए, राजभर जी से बड़ा इस पूरे पूर्वांचल में बड़ा नेता कौन है? आप इस तरह की बात कर रहे हैं।
देखिए राजभर जी बड़बोल नेता हैं, बड़बोल नेता हैं, उसमें वो माहिर हैं।
बड़बोल।
बाकी राजभर समाज आज उनके पास नहीं है। हम लोग दो सत्ताईस अक्टूबर 2002 से लेकर के आज 2024 तक हम लोगों ने मेहनत किया, तब सा चा, मात्र 40 परसेंट राजभर को इकट्ठा किया। 60 परसेंट राजभर में कहीं हरि नारायण के पास, कहीं विजय राजभर के पास, कहीं कालीचरण के पास, कहीं बब्बन राजभर के पास, कहीं सुखदेव के पास, इस तरह से राजभर 60 परसेंट बटा हुआ था माननीय महेंद्र जी के पास। और जो है 40 परसेंट में जो हम लोगों ने बाईस साल में इकट्ठा किया, ओम प्रकाश राजभर के साथ जोड़ने का काम किया, उसमें से अब 20 परसेंट राजभर माननीय महेंद्र राजभर जी के साथ आ गए, सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के साथ। अब उनके पास मात्र बीस हजार बीस परसेंट वोट बचा है, तो 20 परसेंट में करेंगे क्या?
27 अक्टूबर 2002 को उनका बयान बड़ा तेजी से वायरल हो रहा है, इस बयान को लेकर क्या कहेंगे?
देखिए वो बयान दिए थे, सही बयान दिए थे कि आजीवन चुनाव नहीं लड़ूंगा, न हमारे कोई परिवार में लड़ेगा, मैं महाराजा सुहेलदेव जी का कसम खाता हूँ। तो उनके लिए कसम खाना आम बात है, वो किसी का कसम खा लेंगे, उसमें कोई गुरेज नहीं है, ये जान लीजिए।
कोई भारतीय जनता पार्टी से अगर अन्य कोई प्रत्याशी यहाँ राजभर समाज का लड़ता, क्या लगता है अरविंद राजभर से ज़्यादा प्रभावशाली होता?
हाँ हाँ, इनसे ज़्यादा प्रभावित होता जो भी है। जिससे मान लीजिए विजय राजभर थे, हरिनारायण राजभर थे, राम सूरत राजभर थे, ये लोग लड़ते हैं तो लड़ाई कहीं ना कहीं खड़ी हो जाती है, मगर इनके आने से लड़ाई है ही नहीं है, यहाँ लड़ाई है ही नहीं है Samajwadi party का।
अरे मंत्री बन गए, इतना बड़ा मंत्री, हमें लगता है कि अभी कैबिनेट मंत्री में इधर पूर्वांचल कोई नेता नहीं रह गया है। पंचायती राज से लेकर अल्पसंख्यक से लेकर हज मंत्री तक बन गए हैं, इस बात को लेकर क्या कहेंगे?
अच्छा, आज आप बताइए कि सत्रह में भी मंत्री बने थे, शकुंतला यूनिवर्सिटी का इन्होंने एक हज़ार जो है घोटाला भी दिखाए थे, चार आठ सौ की भर्ती में चार सौ की भर्ती भी मिली थी दिव्यांग विभाग का, उसमें पूरे प्रदेश में पूछ लीजिए एक भी राजभर समाज का उस भर्ती में नहीं भर्ती हुआ। इसलिए कि जब प्रदेश की बैठक हुई तो माननीय ओम प्रकाश राजभर जी कहे कि हमारे पास चार हज़ार चार सौ की भर्ती मिली है, हमारे पास पचास हज़ार कार्यकर्ता हैं, तो बताइए हम कैसे भर्ती करेंगे, जिसमें अपने रिश्ते दामाद के भाई को लगा दिए यहीं पर।
कलेक्टरी में, और इसी तरह से मैंने तो अपने रिश्तेदारों को भर्ती करने के बाद एक भी कार्यकर्ता का भर्ती उन्होंने नहीं करवाया।
क्या माना जाए परिवारवाद पार्टी है?
बिल्कुल सौ परसेंट परिवारवाद पार्टी है।
अरे
अगर परिवारवाद पार्टी नहीं रहती तो बताइए, इनका लड़का विधानसभा लड़े थे शिवपुर से, फिर आकर के लोकसभा वही लड़ रहे हैं, उसके बाद सत्रह में लड़े थे जो है बाईस से, तो हर चुनाव तो यही तो बाप बेटा लड़ते हैं, और कौन चुनाव लड़ता है? एक तो है झुंझुना तेगा दिए बिछेलाल राजभर को, ये झुंझुना तेगा दिए किसी पर हम राजभर पर प्रभावित रहेंगे तो ये तो एमएलसी बनाकर।
अच्छा, एमएलसी बनाकर,
मगर ये राजभर समाज मजबूती से जानता है कि राज जब इनको हम लोग खर्चाली ठोके हैं बल भर एकदम निहुरा दिए हैं, उसके बाद तो जाके बिछेलाल याद आए ना। आ ये तो बिछेलाल हम लोग का धन्यवाद दें कि हम लोग ने जब चापा है तब जाकर के वो बने हैं, तो उनका खाता नहीं खुलता कभी।
नहीं तो अरुण राजभर को बना देते।
हाँ हाँ एकदम सौ परसेंट अरुण राजभर तो जाके भी दारू सफा में झगड़ा कर दिए थे मंत्री जी से।
जिस परिवारवाद को लेकर लगातार चर्चाएं चलती थी Samajwadi party पे, तमाम ऐसे आरोप लगते थे, क्या वह परिवारवाद आज यशस्वी कहीं देखा जाए भारतीय समाज पार्टी पे तो नहीं पड़ रहा?
देखिए, ये जब कसम खा करके अब पहला चुनाव अपने मैडम जी को लड़ा दिए, जिला पंचायत का चुनाव, तभी से हम लोग का विश्वास उठ गया। मगर हमारे राजभर समाज को किसी और राजभर समाज के नेता कोई ऐसी पार्टी नहीं बनाया, न कोई दल बनाया, न कोई संगठन बनाया, इसलिए मजबूरी में इनके साथ राजभर आता था। आज सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी बन गई, अब राजभर के पास विकल्प हो गया है। अब जो उनके पार्टी से नाराज हो रहा है, अगर दुखी हो रहा है, तो उसको सीधे सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी दिखाई दे रहा है। तो उनके पार्टी से तमाम लोग, पचासों लोग तो अभी इस चुनाव में चलने में हमारे संपर्क में लोग हैं उनके पार्टी के।
उनके पार्टी की।
जैसे चुनाव खत्म होता है पचासों लोग इस्तीफा दे के हमारे साथ आएंगे।
अरे वो तो कह रहे हैं उस पार्टी में दम ही नहीं है सुहेलदेव स्वाभिमान में, वहाँ के लोग मेरे आना चाह रहे हैं।
नहीं, अब आप, अब तो चुनाव बाद पता चलेगा। अगर उनके पास अगर यहाँ जनपद के कार्यकर्ता हैं तो मऊ जनपद का खाली मात्र पंद्रह कार्यकर्ता गिना के दिखाते हैं, पंद्रह ठो।
पंद्रह के और कहाँ कार्यकर्ता?
और सब है, बस्ती से आए हैं, संडीला से आए हैं, हरदोई से आए हैं, सीतापुर से आए हैं, मलिहाबाद से आए हैं, यह गोरखपुर, देवरिया, सलेमपुर से आए हैं, बलिया से आए हैं, गाजीपुर से आए हैं, सब प्रदेश के नेता लोग हैं, बहराइच से लोग आए हैं, यहाँ पर डेरा डाले दो महीना से।
क्या मान के चले आप जिस विधानसभाओं में आपको जिम्मेदारी मिली है सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी की, क्या चल रहा है? राजभर समाज कुछ ओम प्रकाश राजभर को छोड़ना चाह रहा है?
देखिए, हम जिस विधानसभा में लगे हैं अस्सी परसेंट राजभर वोट करेगा, अस्सी परसेंट राजभर वोट करेगा।
अस्सी परसेंट।
अब मैं दिलवा करके बूथ गिनवा करके छोड़ूंगा, इसलिए कि मैं एक ए, उनके पार्टी में थे तब, और इस पार्टी में सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी में तब, हमारा घर प्रॉपर मऊ शहर में पड़ता है। अगर बारह बजे रात का कोई याद करता है तो रामजी उनके दुख सुख में चलने का काम करते हैं। अभी एक घटना हुई है मधुबन में, एक हमारे ही समाज का फांसी लगा लिया था, मर गया। इनके नेता बारह लोग खड़े थे, हम अकेले थे वहाँ पर। मऊ से छः बजे पहुँच गया मैं सुबह जो है वहाँ। इनके जब वहाँ हम जा कर के प्रशासन के लोगों को बुलाए, लाश उठवा के थाने तक लेके आए, इनके जब पुलिस गई तो इनके नेता सब लोग फरार। बस्ती वाले थे, बस्ती के लोग थे, यहाँ जो है कि देवरिया के थे, सलेमपुर के थे, सब लोग फरार। मैं मेरे जाते ही फिर उस लाश को उठवा के लेके आए मऊ पीएम हाउस में या पोस्टमार्टम कराया, फिर उस लाश को ले आकर के उनके दरवाजे तक छोड़ा।
आपके जाते ही।
तो रामजीत सबके दुख सुख में चौबीस घंटा चलता हूँ, इसलिए मैं यहाँ प्रभावित रहता हूँ। और हमारे मर्जी से यहाँ इनके कार्यकर्ता, अभी देख लीजिए बगल में आपके हिंदी भवन है, जब से मैं पार्टी से निकला हूँ अब तक वह हिंदी भवन भर नहीं पाए। अब मैं अकेले जिला की बैठक में छः सौ लोगों को बुला करके और हिंदी भवन को भरता था। अब वह ताकत खत्म है। ओम प्रकाश राजभर बेखूबी से जानते हैं कि हमारा एक दहिना अंग मऊ जनपद से निकल गया।
देख सकते हैं कि हमारे साथ बेबाकी से अपनी बात रख रहे थे वो रामजीत राजभर जी, जो सोहेल देव स्वाभिमान पार्टी के विभाग और जिला अध्यक्ष भी हैं। इन्होंने भारतीय समाज पार्टी में सोहेल देव समाज पार्टी में भी अपना कार्य बड़ा बखूबी करते थे और जिला अध्यक्ष भी रहे हैं। हालांकि इनका जाना ओम प्रकाश राजभर के लिए कहीं न कहीं देखा जाए तो कमी खल रही है। क्या ओम प्रकाश राजभर भी आज अब भी आपको चाह रहे हैं?
चाहने के लिए तो बराबर चाह रहे हैं, वो बराबर बुला रहे हैं, हमको नहीं हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को भी बुला रहे हैं। एमएलसी का हवाला भी दे रहे थे कि एमएलसी बना देंगे, मगर हम लोग पीछे थूक के ताक चाटने वाले नहीं हैं। हम लोग स्वाभिमान से समझौता नहीं करते हैं,
इसीलिए पार्टी का नाम सोहेल देव स्वाभिमान।
इसीलिए पार्टी का नाम रखा गया सुहेलदेव सम्मान पार्टी।
चलिए धन्यवाद। मैं बातचीत कर रहा था रामजीत राजभर से, जो सोहेल देव स्वाभिमान पार्टी के विभाग नेता, अपनी बात को बेबाकी से उन्होंने रखा है। चुनावी परिणाम क्या होगा तब तक और खबरों को लेकर मऊ और घोसी में मैं हाजिर रहूंगा। रामजीत की बात को भी रखूंगा आगे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।